कासगंज कोतवाली कासगंज शेत्र में आज सुबस संदिग्द परिस्तितियों में एक दो वर्षी मासूम की मौत हो गई वही मासूम के परज़नों ने स्वास्त विभाग पर गला ठीका लगाने का अरूप लगाया है बता देंगी मावला कासगंज कोतवाली शेत्र के गाउं भिटाउना का है बताया जाता है कि गाउं भिटाउना में स्वास्त विभाग द्वारा ठीका करान अभियान चलाया जा रहा है जिसमें 19-5 साल तक के बच्चों को टीका वा पोलियों की दवा पिलाई शा रही है बीते दिवस भी स्वास्त विभाग की टीम ने गाउं के रहने वाले महमद रजा की दो मा की मासूम बेटी को भी तीन टीके और पोलियों की दवा भी पिलाई थी जिसकी आज सुबा मौत हो गई वहीं परिजानों का रोप है की भीते दिवस जो स्वास्त विभाग की टीम ने तीन टीके लगाए वा दवा पिलाई उसके बाद से बच्ची के शरीर पर नीले धब्बे पढ़ गए और आज सुबा बच्ची की नाग से खूर निकलने लग जब इस समंद ने कासगां जिस एसी अधिक्षा आकास से बात करने की कोशिश की गई तो वह कैमरे के सामने बोलने से बसते नजर आए अजर नाम है तोहरा ने ना महांद आसिफ है अज़िप क्या गटना गटी जा बता है यह बच्चे के टीका लगाने करे तेकली स्कूल में बच्चे को लेकर ओनों मैडम ने उसको ठीका लगाया उसका रियक्शन हुआ है वह बच्चे के जो खूना आए तीन टीके एक साथ लगाती है उसको फ़े तो लगाने नहीं जिये यह आगर पीछे लगी तो हो जाता लेकिन उसको हैवी डोल्ट दिये वह बच्चे को खूना आगया और बच्चा पूर नीला पढ़ गया और रात को खतम हो गया पंच वज तो पहर को ठीका लगा और रात को खतम होगा अच इसके शिकायत किसे लग आ रहे हैं। और शिकायत करेंगें। ये और और शिकायत करेंगें। राइए। कर्णिक만 ये घरिए। रहा है। दुए का सामान बित्ता है ये दिवाली है सिर्फ दिये वाली